Continuing in the unit of biotechnology in the second chapter today हम लोग बात करने वाले हैं अब बायोटेक्नोलॉजी और उसकी एप्लीकेशंस की। इससे पहले वाले चैप्टर के अंदर हमने उसके पूरे के पूरे प्रिंसिपल्स और प्रोसेसेस के बारे में पढ़ा था। अब ये जो सेकंड चैप्टर है ना, इससे भी बहुत अच्छी तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन अच्छी बात, उससे भी अच्छी बात यह है कि डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं कि भाई केसेस जो दे रखे हैं एनसीईआरटी ने इस चैप्टर में उसके ऊपर। लेकिन बात यह है ना, क्योंकि इस चैप्टर के अंदर कोई कनेक्टिविटी नहीं है, बस हमें केसेस केसेस पढ़ने हैं, तो एक बार हम लोग उसका ना एक तरीके से आ, किस क्रोनोलॉजी में वो चल रहा है वो समझ लेंगे इस चैप्टर को कि इसका ऑर्डर किस में एक्सप्लेन किया हुआ, तो ये ईजी हो जाएगा। सबसे पहले एनसीईआरटी हमसे बात करेगी कि हम लोग बायोटेक्नोलॉजिकल बायोटेक्नोलॉजी की जो एप्लीकेशंस हैं वो एग्रीकल्चर में कैसे कर रहे हैं। तो पहला हमारा प्लांट्स के बारे में इसने डिस्कशन किया। इसके अंदर हम लोग को जो है, मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं किस तरीके से होगा। पहले हमसे ग्रीन रिवोल्यूशन के बारे में थोड़ी बहुत बात करी जाएगी, फिर हमें ये बताएंगे कि जेनेटिक जो मॉडिफिकेशन होती है प्लांट्स के केस में, उनके अंदर हमें क्या-क्या फ़ायदा देखने को मिल रहा है उन प्लांट्स के केस में जिसके अंदर जेनेटिकली मॉडिफिकेशन की गई है। फिर बात आएगी हमारी बीटी कॉटन की, यानी बीटी टॉक्सिन वगैरह की क्या-क्या बातें हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ बात करेंगे उसी अपने बीटी टॉक्सिन के फर्दर डिटेल में, थोड़ी सी कॉटन के बारे में, बीटी कॉटन के बारे में। फिर पेस्ट रेजिस्टेंस प्लांट्स के अंदर हम लोग आरएनए इंटरफेरेंस का केस देखेंगे, जो कि हमें किसके केस में देखने को मिलता है, तंबाकू के केस में देखने को मिलता है, टोबैको प्लांट्स की रूट्स के अंदर होता है ये। एक मेलॉइडिगोइनी इनकॉग्निशिया नाम का हमारा नेमाटोड पैरासाइट है, उसका केस है हमारा। ये हमारा पूरा का पूरा प्लांट का डिस्कशन हो जाएगा। तो ये एग्रीकल्चर वाला हमारा इस तरीके से चला। इसके बाद हम लोग इसकी एप्लीकेशन एंड मेडिसिन देखेंगे, जिसके अंदर हमें एक इंसुलिन का केस देखने को मिलेगा, दूसरा जो है हम लोग इसकी मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के अंदर बात करेंगे, और तीसरी चीज़ आएगी हमारी एडीए डेफिशिएंसी वाले जेनेटिक, जो बाई बर्थ जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं, कंजेनाइटल जेनेटिक डिसऑर्डर्स, उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो मेडिसिन के अंदर पहली बात क्या है, जेनेटिकली इंजीनियर ह्यूमन इंसुलिन हमने कैसे बनाया उसकी बात आएगी। इसके अंदर शाबाशी है एली लिली जो एक अमेरिकन कंपनी है उसको, इसने 1983 में ये काम कर लिया था। फिर बात आई जीन थेरेपी की, तो चार साल की एक लड़की है हमारे पास 1990 के अंदर, जिसको एडिनोसिन डीएमाइनेज की डेफिशिएंसी थी, एडीए की। इसके अंदर हमने कैसे कैसे इसकी हेल्प करी लड़की की, वो हम लोग पढ़ेंगे। लास्टली मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के अंदर क्या है कि भाई डायग्नोसिस मतलब किसी भी चीज़ का डिटेक्शन वगैरह के अंदर, तो हम लोग एलिजा या पीसीआर या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल क्या करके अर्ली डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं। जैसे एलिजा की बात करें तो ये एड्स के केस में यूज़ हो रही है एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन की वजह से। इस तरीके से ये क्लिनिकल वाली चीज़ हमें देखने को मिलेगा। फिर ट्रांसजेनिक एनिमल्स का क्या-क्या फ़ायदा है, हम लोग उनके बारे में कुछ बातें करेंगे कि ट्रांसजेनिक एनिमल्स क्या हैं।
फिर लास्टली हम लोग इसके कुछ एथिकल इशूज़ के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या एथिकल इश्यूज़ हमें देखने को मिल रहे हैं। और वही बात हमारी जो गवर्नमेंट है उसने एक जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी बनाई है, तो इसका क्या-क्या रोल रहा, कुछ हम लोग इसके बारे में ब्रीफ डिस्कशन करेंगे। फिर हमें बायोपायरेसी के बारे में बताया जाएगा, बासमती के बारे में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है। इस तरीके से हम लोग इस पूरे के पूरे चैप्टर को पढ़ेंगे, इस सीक्वेंस में पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक जो हमें इस पहले लेक्चर में पढ़ना है वो क्या है कि बायोटेक्नोलॉजी की एप्लीकेशंस क्या हैं एग्रीकल्चर के अंदर। अब एनसीईआरटी आपसे स्टार्ट कैसे कर रही है कि बायोटेक्नोलॉजी जो आपने याद करी है अब तक, सीखी है, जो सीखी है अब तक प्रीवियस चैप्टर से, वो इंडस्ट्रियल स्केल पे प्रोडक्शन को डील करती है बायोफार्मास्यूटिकल्स की और बायोलॉजिकल्स की। किसको यूज़ करके? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करके। वो ऑर्गेनिजम्स हमारे माइक्रोब्स हो सकते हैं, फंगाई हो सकता है, प्लांट्स भी हो सकते हैं और एनिमल्स भी हो सकते हैं। ये चीज़ एनसीईआरटी में वापस रिपीट करूँ कि बायोटेक्नोलॉजी को आपने अब तक क्या सीखा कि प्रीवियस चैप्टर में आप ये सीख के आए हो कि बायोटेक्नोलॉजी डील करती है इंडस्ट्रियल स्केल प्रोडक्शन पे किस चीज़ का, बायोफार्मास्यूटिकल्स का या बायोलॉजिकल्स का, किसको इस्तेमाल करके, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स को इस्तेमाल करके। और वो कौन-कौन हो सकते हैं ऑर्गेनिजम्स, माइक्रोब भी हो सकते हैं, फंगाई, प्लांट्स, एनिमल्स, कोई भी हो सकता है। एप्लीकेशन जो है हमारी बायोटेक्नोलॉजी की, इसके अंदर क्या-क्या आता है कि हम लोग बायोटेक्नोलॉजी से हमारा क्या-क्या चीज़ें बना सकते हैं। तो हम लोग थेराप्यूटिक्स की मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, डायग्नोस्टिक्स के अंदर हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। फिर एग्रीकल्चर के अंदर हम लोग क्रॉप्स को ऐसे डेवलप कर सकते हैं जो जेनेटिकली हमने अगर मॉडिफाई कर दिए तो उनको किसी भी हमारे फर्टिलाइज़र की या किसी भी पेस्ट कंट्रोल केमिकल की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। बायोपेस्टिसाइड्स वगैरह हम लोग बना पाएँ जेनेटिक इंजीनियरिंग से। इस तरीके से हम लोग इसमें एग्रीकल्चर में काम कर सकते हैं। प्रोसेस्ड फूड बना सकते हैं हम लोग, बायो रेमेडिकेट बायो रेमिडिएशन कर सकते हैं, वेस्ट का ट्रीटमेंट कर सकते हैं, सीवेज के अंदर भी हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एनर्जी प्रोडक्शन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया रहता है हमारा, जिसके अंदर हम लोग अपनी बायोटेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं। फिर बात आती है क्या कि तीन क्रिटिकल रिसर्च एरिया हैं जो बायोटेक्नोलॉजी के अंदर हम लोग फोकस कर रहे हैं, वो क्या-क्या। सबसे पहली बात क्या, बेस्ट बेस्ट कैटलिस्ट हम लोग ढूंढ रहे हैं in the form of improved organism. एक ऑर्गेनिज्म ऐसा जो बेस्ट कैटलिस्ट की तरह काम कर पाए। अब या तो वो कोई माइक्रोब हो या कोई प्योर एंजाइम हो हमारा, तो हमें बेस्ट कैटलिस्ट प्रोवाइड करना है। ये हमारा क्रिटिकल रिसर्च एरिया है। पहली चीज़ तो हो गई ये। दूसरा क्या क्रिटिकल रिसर्च एरिया है हमारा कि हम लोग किस तरीके से क्रिएट कर पाएँ ऑप्टिमल कंडीशंस जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू कि जो हमारा कैटलिस्ट हमने बनाया है वो एक्ट कर पाए। तो तीसरा दूसरा क्रिटिकल एरिया हमारा ये हो गया। क्रिटिकल रिसर्च का एरिया क्या है कि हम लोग ऑप्टिमल कंडीशंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तीसरा क्रिटिकल एरिया क्या है कि हमारी डाउनस्ट्रीमिंग प्रोसेसेस और इसको प्योरीफाई वगैरह करने का जो भी हमने प्रोडक्ट बनाया है उसको कैसे हम लोग प्योरीफाई करें, सेपरेट करें, और इस इसको कलेक्टिवली हम लोग क्या कहते थे, डाउन स्ट्रीमिंग कहते थे, प्योरीफिकेशन और सेपरेशन को। तो हम लोग, हमारा तीसरा क्रिटिकल रिसर्च एरिया हमारा डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसेस है। और वही चीज़ डाउन स्ट्रीमिंग के अंदर हम लोगों ने पहले भी बात करी थी कि क्लिनिकल ट्रायल्स वगैरह, इस तरीके से बैच सैम्पल्स वगैरह सब देखा जाता है। ये सब लोग पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हैं। ये चीज़ कि प्रिजर्वेटिव हमें ऐड करना है और क्लिनिकल ट्रायल्स है अगर कोई ड्रग है, क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग वगैरह करनी है हमें, ठीक है। और ये जो डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसेस हैं और क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग है ये वेरी करती है प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट। तो वही चीज़ को आप यहाँ कनेक्ट करो कि भाई डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसेस जो हैं ये इसीलिए वजह से क्रिटिकल रिसर्च एरिया बन जाता है, ताकि हम लोग क्या कर पाएँ, पैकेजिंग और सेपरेशन प्योरीफिकेशन के अंदर इस चीज़ को अच्छे से डील कर पाएँ। अब एन सी ई आर टी हमसे कहती है let us now learn how human beings have used biotechnology to improve the quality of human life. हमने कैसे कैसे इस्तेमाल किया है। अब हमें बेसिकली इस चैप्टर के अंदर क्या करनी है, केस स्टडी करनी है। एन सी ई आर टी हमें पाँच छः कहानियाँ सुनाएगी जिसके अंदर हम लोगों ने बायोटेक्नोलॉजी का अच्छा खासा इस्तेमाल करके क्या काम किया है, इम्प्रूव किया है क्वालिटी ऑफ ह्यूमन लाइफ को, specially in the field of food production और हेल्थ। फूड प्रोडक्शन के एरिया में और हेल्थ के एरिया में खास तौर पे हम लोग इस बात को देखेंगे, कुछ केस स्टडी जो हमें करनी है। अब ये सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक आता है हमारा बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशंस इन एग्रीकल्चर, कि हमने जो है बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन कैसे किया है हमारे एग्रीकल्चर के अंदर। अब एग्रीकल्चर से भाई सीधी सीधी बात, हमें खाना पैदा करना है, सिंपल। तो ये कैसे कैसे हो सकता है, या तो एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर के थ्रू होगा, या ऑर्गेनिक फार्मिंग आप लोगों ने सुनी होगी तो ऑर्गेनिक कल्चर हो सकता है, या तीसरा हम लोगों ने जो महारत हासिल करी है रिसेंटली किस चीज़ के अंदर, genetic engineered crop based agriculture के अंदर। अब भाई इसके अंदर क्या दिक्कत है आप ये सोचो, तो इसके अंदर भाई केमिकल वाली दिक्कत है कि आप केमिकल यूज़ कर रहे हो तो केमिकल महँगा है, प्लस पोल्यूशन वगैरह कॉज हो रहा है इस तरीके से। अब एन सी ई आर टी यही चीज़ बोल रही है। अच्छा, और ऑर्गेनिक की बात करें तो ऑर्गेनिक एक तो महँगा बहुत होता है, ऑर्गेनिक फूड आप खरीदो तो, और दूसरी चीज़ ये स्लो भी है, इतना प्रोवाइड नहीं कर सकते आप पूरी की पूरी पॉपुलेशन को। तो हमारे पास रास्ता क्या बचता है, इसको यूज़ करने का बचता है। अब एन सी ई आर टी क्या कहती है, let us take a look at the three options that can be thought for increasing food production. आप फूड प्रोडक्शन को इंक्रीज़ कैसे कर सकते हो? तो पहली चीज़ या तो आप एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर करो, दूसरी चीज़ फिर आप ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर भी करने लगो, तीसरी चीज़ क्या है कि आपके पास ये ऑप्शन है कि आप genetically engineered crop based agriculture शुरू कर दो, कि उन उस फसल को लगाओ जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड है। इस तरीके से हम लोग काम कर सकते हैं। अब बात आती है हमारे ग्रीन रेवोल्यूशन की। ग्रीन रेवोल्यूशन है, हरियाली की बात हो रही है, तो ऑब्वियसली इसने क्या किया, फूड सप्लाई को इंक्रीज़ किया। कितना इंक्रीज़ किया, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ट्रिपल कर दिया, ट्रिपलिंग दी फूड सप्लाई, ये याद रखना, ट्रिपलिंग करी थी इसने। फूड सप्लाई ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से ट्रिपल हो गई थी, लेकिन but yet it was not enough to feed the growing human population. Green revolution ने खाने की जो सप्लाई थी वो ट्रिपल कर दी, लेकिन उसके बाद भी ये इतनी नहीं हो पाई कि हमारी जो ग्रोइंग ह्यूमन पॉपुलेशन है उसके लिए ये सफिशिएंट हो पाए। Increased yields have been partly due to, partly किस वजह से हुआ, ये इंपॉर्टेंट है समझना। ये पार्टली हुआ है किसकी वजह से, क्रॉप की जो हमने वैरायटी इंप्रूव करी है, क्रॉप वैरायटी की वजह से ये पार्टली इंप्रूवमेंट हुआ है। और मोस्टली इंप्रूवमेंट किस वजह से हुआ है, ज़्यादातर मेनली इंप्रूवमेंट किस वजह से हुआ है, दो वजह से। एक, हमने बेटर मैनेजमेंट की प्रैक्टिसेस सीख ली कि हम लोग अब चीज़ों को बेहतर मैनेज कर पा रहे हैं। दूसरा, एग्रोकेमिकल्स को यूज़ कर पा रहे हैं हम लोग, इसीलिए हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ गई है। फिर से इस चीज़ को समझो कि इम्प्रूव्ड क्रॉप वैरायटीज़ हमने यूज़ करना शुरू किया, इसकी वजह से थोड़ा बहुत इंक्रीज़ हुआ, लेकिन मेन इंक्रीज़ का रीज़न क्या है, हमारी बेटर मैनेजमेंट की प्रैक्टिस और एग्रोकेमिकल्स का यूज़ किया जाना। अब एग्रोकेमिकल्स क्या होते हैं हमारे, फर्टिलाइज़र्स और पेस्टिसाइड्स को हम लोग एग्रोकेमिकल्स कह रहे हैं। अब बात आई जब इनकी कि भाई ये फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड की जब हम लोग बात कर रहे हैं तो इस डेवलपिंग वर्ल्ड के अंदर फार्मर के लिए यानी हमारे किसान के लिए एग्रोकेमिकल्स को ख़रीदना तो बहुत महंगा है, क्योंकि भाई एग्रोकेमिकल्स जब आपके लिए इतनी चीज़ बन गई है इंपॉर्टेंस की तो ये महंगी तो होगी भाई। Agrochemicals are often too expensive, अब ये महंगा है तो किसान हमारा इसको ख़रीद नहीं सकता। और अगर हमें फर्दर इंक्रीज़ करना है यील्ड में विद एग्जिस्टिंग वेराइटीज़, ये पॉसिबल नहीं है। किस तरीके से, कन्वेंशनल ब्रीडिंग से, कि अब हमें जो फर्दर इंक्रीज़ करना है यील्ड के अंदर उन्हीं वेराइटीज़ के साथ जो हमारे पास अभी प्रेजेंट है, ये पॉसिबल नहीं है कन्वेंशनल ब्रीडिंग के थ्रू। तो क्या कोई ऐसा ऑल्टरनेटिव रास्ता है जो हमारी जेनेटिक्स से निकलता हो, जिससे हमें कोई उम्मीद मिल जाए हमारे फार्मर्स के लिए, ताकि वो मैक्सिमम यील्ड ऑब्टेन कर पाए अपने खेतों में से? तो हाँ, एनसीईआरटी क्या कहती है, is there a way to minimise the use of fertilisers और केमिकल का यूज़ मिनिमाइज़ कर सकते हैं हम लोग, ताकि जो हार्मफुल इफेक्ट्स हैं इनके एनवायरनमेंट पे वो रिड्यूस कर पाएँ। तो एनसीईआरटी क्या कहती है, इस सब का इलाज क्या है, use of genetically modified crop अगर हम लोग करने लगें तो एक इस चीज़ का ये सोल्यूशन बन सकता है। Use of genetically modified crops is a possible solution. किस किस चीज़ का, कि ऑल्टरनेटिव पाथ बन सकता है ये किस चीज़ के लिए, ताकि फार्मर्स हमारा मैक्सिमम यील्ड ले पाएँ, मैक्सिमम यील्ड ऑब्टेन कर पाएँ अपने खेतों में से। और मिनिमाइज भी हो सकता है इस तरीके से फर्टिलाइज़र्स और केमिकल्स का यूज़, और इनका जो हार्मफुल इफेक्ट है हमारे एनवायरनमेंट पे वो भी ख़त्म हो सकता है या कम हो सकता है अगर हम लोग हमारे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को यूज़ करने लगे। अब बात आती है क्या कि genetically modified organisms GMO क्या बोलते हैं, ये कौन होते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म वही हैं जिनके जीन्स को मॉडिफाई किया गया है या ऑल्टर किया गया है। यही चीज़ एनसीईआरटी कह रही है, चाहे प्लांट हो, चाहे बैक्टीरिया हो, चाहे फंगई हो, चाहे वो एनिमल हो, अगर तो उसका जीन ऑल्टर किया गया है, मैनिपुलेट किया गया है, तो वो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहलाएगा। अब इसके कुछ कुछ एग्जाम्पल्स भी देखने को मिले हैं हम लोगों को। अब वो एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं भाई? एग्जाम्पल हो गए हमारे बीटी कॉटन देखने को मिला है, कॉर्न, राइस, टमेटो, पोटैटो, इस तरीके से हम लोग को ये सोयाबीन वगैरह में देखने को मिले हैं। बहरहाल काफ़ी चीज़ें हैं। अब बात आती है क्या कि प्लांट्स के अंदर एनसीईआरटी कह रही है कि genetically modified plants, GM plants का क्या मतलब? जीएम प्लांट्स का मतलब हमारा genetically modified plant have been useful in many ways, कई चीज़ों, कई तरह से ये यूज़फुल हो चुके हैं। जेनेटिक मॉडिफिकेशन ने क्या-क्या बना के दिखा दिया है, अब वो चीज़ को समझो। क्रॉप्स को ज़्यादा टॉलरेंट बना दिया है एबायोटिक स्ट्रेस से, कि ठंड है, सूखा है, नमकीन है हमारी मिट्टी और बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी हुई है, इस सबको, इस सबसे क्रॉप्स को हमारे एबायोटिक स्ट्रेस से टॉलरेंट बना दिया है। दूसरी चीज़ क्या करी है, केमिकल पेस्टिसाइड के ऊपर जो रिलायंस थी, हमारी डिपेंडेंसी थी, उसको कम कर दिया है। यानी क्या बनाया है, पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप्स बना दिए हैं। तीसरी चीज़ क्या करी है हमारी जेनेटिक मॉडिफिकेशन ने, रिड्यूस कर दिया है पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को। जब हम लोग अपने ख-, फसल को काट करके ले आते थे, यानी हार्वेस्ट कर लेते थे, उसके बाद जो लॉसेस होते थे वो डिक्रीज़ हो गए हैं। फिर क्या हो गया है कि जो मिनरल यूसेज की एफिशिएंसी थी प्लांट्स की, उसको इंक्रीज़ कर दिया। मिनरल यूसेज की एफिशिएंसी जो प्लांट्स की थी उसको इंक्रीज़ किया। इसकी वजह से एक चीज़ और हुई हमारी कि अर्ली एग्जॉस्टन जो थी फर्टिलिटी की, ज़मीन जो थी उपजाऊ हमारी फर्टाइल सॉइल जो थी उसकी फर्टिलिटी की जो एग्जॉस्टन थी वो अब भाई, अ, वो नहीं हो रही है कि हमारी एग्जॉस्ट नहीं हो रही है, ये प्रिवेंट हो गया। वरना क्या हो रहा था, अगर हम लोग गलत तरीके से बार-बार, अ, गलत तरतीब से, गलत, अ, मका उसके हिसाब से, मैनेजमेंट के हिसाब से हम लोग वो कर रहे हैं, गलत मैनेजमेंट के थ्रू हम लोग अपनी, अ, एग्रीकल्चर कर रहे हैं, तो क्या होगा कि भाई हमारी जो फर्टिलिटी है सॉइल की वो लॉस्ट हो जाएगी, हमारी ज़मीन जो है बंजर हो जाएगी, उपजाऊ नहीं रहेगी। इस चीज़ को प्रिवेंट कर लिया हमने, कैसे यूज़ कर, किस तरीके से, कि हमने जो हमारे प्लांट्स हैं उनके अंदर ऐसी क्वालिटीज़ डाल दी जिसकी वजह से उन्होंने मिनरल यूसेज की एफिशिएंसी को इंक्रीज़ कर लिया। लास्ट में हमने क्या किया, बायोफोर्टिफिकेशन, यानी एनहेंस कर दी nutritional value of the food, कि जैसे गोल्डन राइस बना दिया, गोल्डन राइस के अंदर विटामिन ए की क्या है क्वांटिटी ज़्यादा होती है। इस तरीके से हमने ऐसे क्रॉप्स उगा लिए जिनके अंदर जो मिनरल क्वांटिटीज़ हैं या न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ जो हैं वो बढ़ गई हैं। इस तरीके से जेनेटिक मॉडिफिकेशन ने फ़ायदा किया प्लांट्स को। तो ये केसेस जो हैं पूछे जाते हैं स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस में, इनको याद रखना। फिर बात आती है क्या कि in addition to these uses, in uses के एडिशन में जेनेटिक मॉडिफिकेशन ने, जेनेटिक मॉडिफिकेशन को यूज़ किया गया है क्या बनाने के लिए, टेलर मेड प्लांट्स बनाने के लिए। अब ये टेलर मेड प्लांट्स क्या होते हैं, जिनको एक स्पेसिफिक फंक्शन के लिए बनाया जाता है और ये अच्छी तरीके से उस, अ, फंक्शन को जस्टिफाई कर पाते हैं। तो ये टेलर मेड प्लांट्स हम लोगों ने बनाए। ये शब्द अच्छा है, बहुत खूबसूरत शब्द इस्तेमाल किया गया है इंग्लिश का कि टेलर मेड प्लांट्स बनाए गए ताकि क्या कर पाएँ वो ऑल्टरनेटिव रिसोर्सेज की तरह काम कर पाएँ इंडस्ट्रीज़ के अंदर। किस तरीके से, स्टार्च की फॉर्म में, फ्यूल्स की फॉर्म में और फार्मास्यूटिकल्स की फॉर्म में। ये चीज़ याद रखना कि जेनेटिक मॉडिफिकेशन को हम लोगों ने किस लिए यूज़ किया है, ऐसे प्लांट्स बनाने के लिए। ऐसे जेनेटिक मॉडिफिकेशन का यूज़ करके हमने क्रिएट कर लिए ऐसे प्लांट्स जो कि अल्टरनेटिव रिसोर्सेज की तरह काम कर रहे हैं इंडस्ट्रीज़ के लिए। किस फॉर्मेट में, स्टार्च की फॉर्म में, फ्यूल्स की फॉर्म में, फार्मास्यूटिकल्स वगैरह की फॉर्म में। अब बात आती है कि हम लोगों को क्लिनिकल केसेस देखने को मिल रहे हैं या केस स्टडीज़ बोल लो इनको। Some of the applications of biotechnology in agriculture that you will study in detail are the production of pest resistant plants. NCERT क्या कह रही है कि एप्लीकेशंस ऑफ biotechnology जो एग्रीकल्चर के केस में तुमने पढ़ना है उसके अंदर तुम डिटेल में क्या पढ़ोगे, production of pest resistant plants, यानी प्रोडक्शन ऑफ पेस्ट, हमने क्या प्रोड्यूस करा, हमारा पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स बनाए हैं, वो हमने पढ़ने हैं किस टॉपिक के अंदर, applications of biotechnology in agriculture के अंदर। अब ये एनसीईआरटी ने आपको यहीं पे बताया कि हम लोग पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो चाहे हम लोग बीटी कॉटन के बारे में पढ़ें या अपने इसके बारे में पढ़ें आरएनए इंटरफेरेंस जो हमें मेलॉइडोगाइनी इनकॉग्निशिया के केस में देखने को मिल रहा है, जो एक नेमाटोड है, पैरासिटिक नेमाटोड मेलॉइडोगाइनी इनकॉग्निशिया, जो इन्फेक्ट कर रहा है हमारे तंबाकू के पेड़ की रूट्स को। अब ये दोनों के केस में हम लोग क्या कर रहे हैं, टोबैको प्लांट को किससे बचा रहे हैं, हमारे इस पेस्ट से, मेलॉइडोगाइनी इनकॉग्निशिया से। और, अ, ये केस हम लोग देखने को मिल सकता है इसके अंदर, एनसीईआरटी हमें यहाँ पे रूट्स में दिखा भी रही है कि ये ट्रांसजेनिक प्लांट जो है पाँच दिन के अंदर डेलिबरेट इन्फेक्शन डाला है, लेकिन ये बच गया, लेकिन इस केस में ये इन्फेक्टेड था। तो ये हमें देखने को मिल रहा है, ये इन्फेक्टेड है और ये हमारा ठीक हो गया इस तरीके से। ये बीटी कॉटन का केस देखने को मिल रहा है, ये वाली कॉटन बॉल डिस्ट्रॉय हो गई है और ये वाली कॉटन बॉल जो है हेल्दी है, बची हुई है, normal fully mature cotton ball है ये, और ये वाली डिस्ट्रॉयड बाय बॉल वर्म्स है। अब इस चीज़ को हम लोग क्या बोल रहे हैं कि हमें दो केसेस पढ़ने हैं इसके अंदर। तो एनसीईआरटी ने क्या बोला कि जो application of biotechnology in agriculture आपने पढ़नी है, इसके अंदर आप डिटेल में पढ़ने वाले हो production of pest resistant plants, और इसके अंदर भी दो चीज़ें, बीटी कॉटन और दूसरा टोबैको पढ़ने वाले हो। अब आप, अब बात आती है बीटी कॉटन को हम लोग शुरू करें तो ये बीटी क्या है ये समझ लेते हैं।
अब एनसीईआरटी कहती है कि जो पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट है हम लोग इनको बनाते क्यों हैं, ताकि हमारा जो अमाउंट ऑफ पेस्टिसाइड हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो डिक्रीज़ हो जाए। ठीक, ये हो गया function for the production, aim हो गया ये हमारा for the production of pest resistant plant. Motive क्या है, डिक्रीज कर देना अमाउंट ऑफ पेस्टिसाइड यूज्ड को। अब एनसीईआरटी क्या कहती है कि जो बीटी टॉक्सिन हमने प्रोड्यूस किया, ये प्रोड्यूस किसके थ्रू होता है, बीटी टॉक्सिन जो प्रोड्यूस होता है, सॉरी बीटी टॉक्सिन को कौन प्रोड्यूस करता है, एक बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है, भूलना नहीं है। बी फॉर बीटी टॉक्सिन और B for Bacillus thuringiensis, BT बोलते हैं इसको, और ये बैक्टीरिया है हमारा। नाम क्या है इसका, बैसिलस थुरिनजीनेसिस। बैक्टीरिया है बैसिलस थुरिनजीनेसिस, क्या प्रोड्यूस करता है, बीटी टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है। अब ये जो बीटी टॉक्सिन है हमारा, इसके अंदर एक जीन होता है, बीटी टॉक्सिन जीन जो है, उस जीन का नाम है क्राए। अब ये बीटी टॉक्सिन जीन जो है इसको क्लोन कर लिया हमने कहाँ से, बैक्टीरिया में से, और इसको एक्सप्रेस कर दिया प्लांट के अंदर, ताकि प्रोवाइड कर दी हमने क्या, इंसेक्ट को, इंसेक्ट के लिए रेजिस्टेंस प्लांट के अंदर, without the need of the insecticide. इस बात को समझो, एनसीईआरटी कह क्या रही है कि हमारा जो बैक्टीरिया है बैसिलस थुरिनजीनेसिस, ये बीटी टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है। अब बैसिलस थुरिनजीनेसिस के अंदर जो इसके अंदर जीन है, जिस जीन की वजह से बीटी टॉक्सिन बनता है, उस जीन को हमने उठा लिया और इसको क्लोन किया बैक्टीरिया में से लेके और इसको एक्सप्रेस कर दिया प्लांट्स में, यानी प्लांट्स के अंदर डाल दिया। अब प्लांट्स भी हमारा बीटी टॉक्सिन बना रहे हैं। अब क्या हो रहा है कि क्योंकि हमारा प्लांट बीटी टॉक्सिन बनाने लग रहा है, तो क्या होगा, एक तरीके से हमने क्या प्रोवाइड कर दी, रेजिस्टेंस टू इंसेक्ट्स प्रोवाइड कर दी, बिना किसी इंसेक्टिसाइड को इस्तेमाल किए हुए। यानी हमने क्या बना दिया, एक बायोपेस्टिसाइड बना लिया, बिना नीड ऑफ इंसेक्टिसाइड के हमने बायोपेस्टिसाइड बना लिया। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं, BT cotton, BT rice, tomato, potato, soybean वगैरह, आप इन सबको समझ सकते हो कि ये सब एग्जाम्पल्स हैं इसके। फिर बात आती है बीटी कॉटन के बारे में डिटेल में थोड़ी सी। अब भाई ये बात आई क्या कि जो कुछ स्ट्रेन्स हैं हमारे बैसिलस थुरिनजीनेसिस के, ये प्रोड्यूस करते हैं प्रोटीन। अब ये जो प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं ये किल कर देते हैं कुछ इंसेक्ट्स को, किल कर देते हैं हमारे इंसेक्ट्स को। अब ये इंसेक्ट्स कौन-कौन हैं, पहली बात आती है हमारा इंसेक्ट है लेपिडोप्टेरन्स, जो कि आते हैं टोबैको बडवर्म और आर्मी वर्म। दूसरी कैटेगरी है हमारी कॉलियोप्टेरन्स की, यानी बीटल की। और तीसरी कैटेगरी है हमारी डिप्टेरन्स की, यानी मच्छर और मक्खी की। अब मैं आपसे पूछूँ, क्या आप अगर इस, इस शब्द डिप्टेरा को पढ़ रहे हो, डिप्टेरा को, तो आपको कुछ याद आ रहा है क्या?
आपने कहीं पहले पढ़ा है इसको? तो मैं आपको दिखाऊं आपने इसे कहाँ पढ़ा है। ये हमारा इलेवेंथ क्लास के एनसीईआरटी के अंदर द लिविंग वर्ल्ड चैप्टर में ये टेबल दी हुई है। इसके अंदर हम लोग पढ़ रहे हैं टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज के बारे में जब, तो ये क्लासिफिकेशन कर रखी है हाउस फ्लाई की कि इसका बायोलॉजिकल नेम जो है मस्का डोमेस्टिका है और स्पीशीज़ से जीनस की तरफ जाते हैं हम लोग। तो आपने वो सुना होगा कि किंगडम से स्पीशीज़ की तरफ याद होते हैं। तो इसकी ट्रिक क्या थी? कीप पॉट क्लीन और फैमिली गेट्स सिक। अभी के से था हमारा किंगडम, पी से हमारा फाइलम, सी से है क्लास, ओ से ऑर्डर, एफ से फैमिली और जी से जीनस और एस से हमारा स्पीशीज़। तो वही देखने को मिला हमारा कि स्पीशीज़ क्या है मस्का डोमेस्टिका इसके अंदर। फिर हम लोग बात कर रहे हैं जीनस क्या है मस्का, फैमिली क्या है मस्कीडे, ऑर्डर क्या था इसका डिप्टेरा, और क्लास क्या है इंसेक्टा, और फाइलम या डिवीजन है आर्थ्रोपोडा, और किंगडम क्या हो जाएगी इसकी एनिमेलिया। तो आपने ये डिप्टेरा के अंदर क्या पढ़ा, मक्खी को पढ़ा। इसी तरीके से डिप्टेरा के अंदर हमारा मच्छर भी होगा। तो आपको ये चीज़ तो याद हो गई कि डिप्टेरा के अंदर मच्छर, अ, मच्छर और मक्खी देखने को मिलेंगे। फिर ये है हमारा ए बी सी डी के अंदर बी और सी एक साथ आता है, तो बीटल जो है कॉलियोप्टेरा का मेंबर हो गया। बाकी के जो दोनों बचे हमारे वो क्या बचे, लेपिडोप्टेरन्स। ये किसके अंदर आए, टोबैको, ये लेपिडोप्टेरन्स कैटेगरी के अंदर क्या क्या आए, टोबैको बडवर्म और आर्मी वर्म। ये चीज़ हुई हमारी। अब आगे हम लोग बात करते हैं क्या कि बैसिलस थुरिनजीनेसिस जो है हमारा, ये क्या करता है, प्रोटीन के क्रिस्टल्स बनाता है। प्रोटीन के क्रिस्टल्स जो होते हैं इसके, इसके अंदर एक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन प्रेजेंट होता है और यानी एक जहर पैदा होता है, टॉक्सिक प्रेजेंट हो, टॉक्सिन प्रेजेंट होता है, टॉक्सिक चीज़ प्रेजेंट होती है किसके अंदर, इसके प्रोटीन के क्रिस्टल्स के अंदर। और ये प्रोटीन के क्रिस्टल्स कब बनाता है, अपनी ग्रोथ के एक पर्टिकुलर फेज के अंदर बनाता है। अब particular phase of their growth के अंदर क्या करता है ये हमारा बैसिलस थुरिनजीनेसिस अपनी ग्रोथ के एक पर्टिकुलर फेज के अंदर प्रोटीन के क्रिस्टल बनाता है और ये जो क्रिस्टल होते हैं ये कंटेन करते हैं एक टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन को। अब जब ये टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन हमारा कहाँ पहुँचेगा, ये पहुँचेगा हमारे alkaline pH of the gut में। किसके गट में, इंसेक्ट के गट में। तो क्या होगा, ये सॉल्यूबलाइज कर जाएगा हमारा क्रिस्टल। किसकी वजह से, गट के अल्कलाइन पीएच की वजह से। अब बात आएगी क्या कि जब ये सॉल्यूबलाइज हो गया तो वहाँ पे हमारा टॉक्सिन जो है होगा एक्टिवेट। अब ये एक्टिवेट होने की वजह से बाइंड करेगा किसके साथ, surface of the mid gut epithelial cells के साथ। कहाँ के एपिथेलियल सेल, मिड गट के एपिथेलियल सेल। मिड गट के कौन से सेल्स, तो एपिथेलियल सेल्स के साथ ये बाइंड करेगा और उनके अंदर क्या करेगा, पोर बनाएगा, स्वेलिंग होएगी सेल में और लाइसिस हो जाएगी, इवेंचुअली हमारा इंसेक्ट मर जाएगा।
अब हमारा क्वेश्चन क्या राइज करता है कि भाई जब हमारा इंसेक्ट मर जा रहा है तो ये जहर हमारे बैसिलस को क्यों नहीं मार रहा? यही एनसीईआरटी ने आपसे पूछा कि why does this toxin not kill the bacillus. तो इसका आंसर क्या है कि एक्चुअली जो बीटी टॉक्सिन प्रोटीन है हमारा, ये एग्जिस्ट करता है इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन की फॉर्म में। कहाँ पर? जब ये बैसिलस के अंदर है। लेकिन जब एक इंसेक्ट जो है इंजेस्ट कर लेगा हमारे इनएक्टिव टॉक्सिन को, यानी हमारे इंसेक्ट ने क्या कर लिया, प्रोटीन के क्रिस्टल को खा लिया। अब इस प्रोटीन के क्रिस्टल के अंदर हमारा क्या प्रेजेंट है, ये इनएक्टिव टॉक्सिन प्रेजेंट है। अब ये एक्टिवेट कहाँ पे होगा, तो हमारा ये कन्वर्ट हो जाएगा एक्टिव फॉर्म के अंदर टॉक्सिन की। किस वजह से? Due to the alkaline pH of the gut. pH of the gut जो है हमारा वो एल्कलाइन होगा। किसके केस में? इंसेक्ट के केस में। यहाँ पे हमारा सॉल्यूबलाइज हो जाएँगे क्रिस्टल्स और हमारा जो प्रोटॉक्सिन है वो टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। अब जब हमारा टॉक्सिन जो है एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो गया तो ये एक्टिवेटेड टॉक्सिन जो है ये बाइंड करेगा कहाँ पे? सरफेस ऑफ मिड गट के एपिथेलियल सेल्स पे। मिड गट के एपिथेलियल सेल्स के कहाँ पे? सरफेस पे, surface of the mid gut epithelial cells. और क्या करेगा ये? करेगा क्रिएट पोर्स, और जो कि कॉज कर देंगे सेल के अंदर स्वेलिंग, और सेल की फिर लाइसिस हो जाएगी जो कि इवेंचुअली कॉज कर देगी डेथ ऑफ the insect. फिर बात आती है क्या हमारी कि स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिन जीन्स हैं जो कि हमने आइसोलेट किए हैं बैसिलस थुरिनजीनसिस से। क्या का इसका क्या मतलब, ये स्पेसिफिक का क्या मतलब? स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिन जीन को हमने आइसोलेट किया है। स्पेसिफिक का मतलब क्या कि अगर आपको कॉर्न बोरर के लिए चाहिए तो आपको अलग जीन लेना पड़ेगा, कॉटन बॉलवर्म के लिए निकालना है तो अलग जीन लेना पड़ेगा। अगर आपने क्राइवन ए बी ले लिया तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप कॉटन बॉलवर्म को मार दो, नहीं, वो मारेगा कॉर्न बोरर को ही। तो यही चीज़ बोली गई। इस शब्द का क्या मतलब है, स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिन जीन का क्या मतलब है कि आपको इंसेक्ट के हिसाब से ही जीन उठाना पड़ेगा। Specific BT toxin genes were isolated from Bacillus thuringiensis and इनको इनकॉर्पोरेट कर दिया, यानी जोड़ दिया किसके अंदर, सेवरल क्रॉप प्लांट्स के अंदर, जैसे हमारी कॉटन में इनकॉर्पोरेट कर दिया सेवरल क्रॉप प्लांट्स में, जैसे कॉटन में। फिर आगे बात कर रही है क्या कि ये जो चॉइस थी, the choice of genes depend करती थी किस बात पे, क्रॉप के ऊपर और टारगेट के ऊपर, कि हमारा क्रॉप कौन है और हमारा टारगेट कौन है।
जैसे मोस्ट बीटी टॉक्सिन जो हैं, क्योंकि ये इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक होते हैं, वही बात जो मैंने आपको अभी बताई वही एनसीईआरटी यहाँ कह रही है कि हम लोग जो जीन को चूज़ कर रहे हैं वो इस बात पे डिपेंड कर रहा है कि हमारा क्रॉप कौन है और हमारा टारगेटेड पेस्ट कौन है। ये काम हम लोग क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे जो बीटी टॉक्सिन होते हैं ज़्यादातर, मोस्ट, मोस्ट का मतलब ज़्यादातर बीटी टॉक्सिन जो है हमारे इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक हैं। यानी क्राई वन ए बी का एग्जाम्पल लो तो ये कॉर्न बोरर को ही हमारा हार्म करेगा। क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी हमारे सिर्फ और सिर्फ कॉटन बॉलवर्म के अगेंस्ट काम करेगा। The toxin is coded by a gene named cry. अब एनसीईआरटी ने फिर यहाँ गलती करी है, ये फालतू में डाला है बीच में, इसको आप रिमूव कर लेना। अब क्या बात आती है फिर से कि the toxin is coded by a gene जिसका नाम है cry. There are a number of them. जैसे अब ये क्राई वन ए बी है, cry one A C, cry two A B. अब ये क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी किसको कंट्रोल कर रहा है? कॉटन बॉलवर्म को। और क्राई वन ए बी जो है ये कंट्रोल कर रहा है कॉर्न बोरर को। अब मेरे को ये चीज़ कैसे याद हुई थी, मेरा एक दोस्त था, मेरा एक दोस्त था जिसका नाम था अभिषेक भदूरिया। उसका क्या नाम था? अभिषेक भदूरिया। अब वो कानपुर का था, कानपुरिया था। अब ये जो मेरा दोस्त है अभिषेक भदूरिया, इसने बोला कि भाई मुझे भुट्टा खाना बहुत पसंद है। मैं कहा भाई ठीक है, तुझे भुट्टा खाना बहुत पसंद है, मुझे ट्रिक याद हो गई मेरी। क्या चीज़ कि मेरा एक दोस्त है उसका नाम है अभिषेक भदूरिया, और वो क्या करता है, उसको भुट्टा खाना बहुत पसंद है, यानी वो कॉर्न बोरर है। अब बात आई क्या कि जो कॉटन बॉलवर्म वाले हैं वो क्या बच गए। अब हमें सिर्फ ये चीज़ याद रखनी है कि हमारा क्राई वन ए बी यानी एक दोस्त अभिषेक भदूरिया, ये क्या है, भुट्टा खाना इसे पसंद है, तो ये कॉर्न बोरर हो गया। और इसके अलावा क्या बचा मेरे पास कि क्राई टू ए बी की बात करें तो क्राई टू ए बी वाला किस में आ गया मेरा, कॉटन बॉलवर्म में, और क्राई वन ए सी भी मेरा कॉटन बॉलवर्म में चला गया। इस चीज़ को समझा हमने, तो ये था हमारा बीटी कॉटन का केस। फिर सेकंड बात आ रही है हमारी इसके अंदर कि हमने पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट जो बनाया है वो किसके केस में करनी है हमें, टबैको प्लांट्स के अंदर। टबैको प्लांट्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि टबैको प्लांट्स की किस चीज़ को, रूट्स को अफेक्ट किया है, किसने, एक नेमाटोड ने। ये नेमाटोड क्या है, पैरासाइट है, किसके ऊपर, हमारे टोबैको प्लांट्स की रूट्स के ऊपर। और इस नेमाटोड का नाम क्या है, मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निशिया। एनसीईआरटी क्या कह रही है, सेवरल नेमाटोड पैरासाइट करते हैं किस चीज़ को, वाइड वैरायटी ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स को, इंक्लूडिंग the human beings.
अब एक नेमाटोड है मिलॉइडागाइनी इनकॉग्निशिया जो कि इन्फेक्ट करता है हमारे टोबैको प्लांट्स की रूट्स को और कॉज करता है ग्रेट रिडक्शन इन यील्ड। हमारी ग्रेट रिडक्शन हो जाती है यील्ड की, यानी हमारी जो हमने फसल उगाई उसमें से बहुत सी फसल मर जाती है। किसके इन्फेक्शन की वजह से? मिलॉइडागाइनी इनकॉग्निशिया के इन्फेक्शन की वजह से। अब हमने इसका इलाज क्या निकाला? आरएनए इंटरफेरेंस निकाला हमने कि हमारा जो आरएनए हम ऐसा बनाएँगे कि इसका मिलॉइडागाइनी इनकॉग्निशिया का आरएनए हम लोग इंटरफेयर करेंगे और इस तरीके से हमारा काम करेंगे। एक नॉवल स्ट्रैटेजी हमने अडॉप्ट करी इसको प्रिवेंट करने के लिए, जो कि बेस्ड थी किस चीज़ पे? आरएनए इंटरफेरेंस पे। आरएनए इंटरफेरेंस कहाँ पे होती है? सारे के सारे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में होती है नेचुरली। किस चीज़ के लिए? As a method of cellular defence. ये चीज़ याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है कि आरएनए इंटरफेरेंस जो है, आरएनए इंटरफेरेंस जो है, it takes place in all eukaryotic organisms as a method of cellular defence. अब इसके अंदर होता क्या है कि आरएनए इंटरफेरेंस के अंदर इन्वॉल्व करते हैं हम लोग silencing of a specific messenger RNA. हम लोग एक स्पेसिफिक मैसेंजर आरएनए एमआरएनए को साइलेंस कर देते हैं, किस वजह से? इसके कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्टैंडर्ड आरएनए को बना करके। कि मान लो मेरा ये मैसेंजर आरएनए था, स्पेसिफिक मैसेंजर आरएनए था, मैंने इसका एंटीसेंस आरएनए बनाया और ये दोनों आपस में बाइंड कर जाएँगे, तो भाई ये तो एक्सप्रेस ही नहीं कर पाएगा। यही हमने करना है। This method involves silencing of a specific messenger RNA due to complementary double stranded RNA molecule, जो कि बाइंड कर जाएगा किसके साथ? हमारे मैसेंजर आरएनए के साथ, और प्रिवेंट कर देगा इसकी ट्रांसलेशन को, यानी एक तरीके से इसने साइलेंस कर दिया इसको। यही चीज़ देखने को मिली। अब हमें क्या बात करी एनसीईआरटी ने कि the source of this complementary RNA could be from an infection by the virus. या तो हम लोग इसको वायरस के थ्रू भेज सकते हैं जिसकी आरएनए जीनोम हो, या फिर ट्रांसपोजॉन्स के थ्रू भेज सकते हैं। अब ट्रांसपोजॉन्स क्या होते हैं? हमारे मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स होते हैं जो रेप्लिकेट करते हैं वाया एन आरएनए इंटरमीडिएट। ये पूछा नहीं गया है अब तक, हो सकता है आपसे पूछ ले। मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स जो रेप्लिकेट करते हैं वाया एन आरएनए इंटरमीडिएट, उनको हम लोग ट्रांसपोजॉन्स कहते हैं। ये याद रखना, ये अनटच्ड एरिया है अब तक। ट्रांसपोजॉन्स क्या है? मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट जो कि रेप्लिकेट करते हैं आरएनए इंटरमीडिएट के थ्रू। अब आरएनए इंटरमीडिएट के थ्रू हो रहा है या आरएनए जीनोम वाला कोई वायरस डाला है, बात तो हमारी मतलब हमें किससे है? आरएनए से है। आरएनए से मतलब है तो हमें आरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए भी पैदा करवा देना है ताकि ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन जाएगा। हम लोग क्या करेंगे, एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर्स को यूज़ करेंगे और नेमाटोड के स्पेसिफिक जीन्स को इंट्रोड्यूस कर देंगे होस्ट प्लांट के अंदर।
अब ऐसा इंट्रोडक्शन किया है हमने कि होस्ट प्लांट का सेंस और एंटीसेंस आरएनए दोनों बन रहा है हमारे होस्ट के अंदर। इस चीज़ को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमने जो इंट्रोडक्शन किया है डीएनए का, वो इस तरीके से किया है कि हमारा सेंस और एंटीसेंस आरएनए दोनों बन रहा है होस्ट के सेल्स में। अब क्योंकि ये दोनों आरएनए जो हैं ये कॉम्प्लीमेंट्री हैं हमारे एक दूसरे के, तो क्या होगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन जाएगा जो कि इनिशिएट करेगा हमारे आरएनए इंटरफेरेंस को और साइलेंस कर देगा स्पेसिफिक मैसेंजर आरएनए को। इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, नेमाटोड को साइलेंट कर देंगे और नेमाटोड क्योंकि ट्रांसजेनिक होस्ट के अंदर सर्वाइव नहीं कर पाएगा तो मर जाएगा। The consequence was that parasite could not survive in a transgenic host जो कि एक्सप्रेस कर रहा था स्पेसिफिक इंटरफेयरिंग आरएनए। कि भाई आप इस चीज़ को समझो कि पेड़ के अंदर यानी होस्ट के अंदर हमारा क्या हो रहा है, सेंस और एंटीसेंस दोनों बन रहा है, तो ये डबल स्टैंडर्ड बन के काम खत्म हो जा रहा है। अब हमारा जो है पैरासाइट आया है, पैरासाइट ने अपना सेंस आरएनए भेजा है, इसके एंटीसेंस के वो बाइंड करके ये भी मर गया, तो एक तरीके से ये अपना अपने आप को इसके अंदर एक्सप्रेस करवा ही नहीं पाया। यही चीज़ एनसीईआरटी ने बोली, the consequence was that the parasite could not survive in a transgenic host जो कि एक्सप्रेस कर रहा था स्पेसिफिक इंटरफेरिंग आरएनए को। ट्रांसजेनिक प्लांट जो है therefore got itself protected from the parasite. Transgenic plant जो है हमारा यही आ, हमारा टोबैको प्लांट, इस तरीके से हमने इसकी प्रोटेक्शन कर दी हमारे पैरासाइट से। अब ये हमें एनसीईआरटी ने डायग्राम दिया क्या कि ये होस्ट प्लांट है जिसके अंदर डबल स्टैंडर्ड आरएनए को ट्रिगर किया, किस चीज़ की प्रोटेक्शन के लिए, नेमाटोड के इन्फेस्टेशन की प्रोटेक्शन के लिए। ये root of typical control plants की भाई हम ये देख सकते हैं कि भाई इन्फेक्शन हो रहा है तो इस तरीके से रूट्स हो जा रही है और ये फसल बर्बाद हो जाएगी। ट्रांसजेनिक प्लांट की बात कर रहे हैं, ये ट्रांसजेनिक प्लांट का केस है। पाँच दिन जो है हमने डेलिबरेट इन्फेक्शन किया है नेमाटोड का, लेकिन क्योंकि ये प्रोटेक्टेड है तो इसके अंदर कोई भी इन्फेक्शन हमें देखने को नहीं मिल रहा। This was all about क्या बायोटेक्नोलॉजी के applications in case of agriculture. इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशंस मेडिसिन में क्या-क्या होती है, वो क्या-क्या थी, इंसुलिन के बारे में, फिर मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के बारे में, और तीसरी चीज़ हमारी एडीए डेफिशिएंसी की करेक्शन हमने कैसे करी थी। This was all about this lecture. हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग अब बायोटेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन जो मेडिसिन में है उसके बारे में बात करेंगे।